बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों एक बार फिर आपके अपने YouTube channel house of tech में। और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि वह कौन से पौधे होते हैं जो मांसाहारी होते हैं और अपने भोजन में कीड़े मकोड़ों को शामिल करते हैं। मांसाहारी पौधों को carnivorous plant के नाम से भी जाना जाता है। carnivorous पौधों की कुल लगभग 400 प्रजातियां पाई जाती हैं, परंतु भारत में सिर्फ 30 प्रजातियां ही पाई जाती हैं। यह पौधे ऐसी जगह पर पनपते हैं जहां पर सामान्यतः नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है। जीवन के लिए प्रोटीन अत्यंत आवश्यक है। इसे प्राप्त करने के लिए पौधों को नाइट्रोजन मिलना चाहिए, जिसके लिए यह पौधे अपने पास आने वाले कीड़े मकोड़ों का सेवन करते हैं। कुछ प्रमुख मांसाहारी पौधे इस प्रकार हैं, जिसमें पहला है ड्रोसेरा, जिसे हम मक्खा जाली के नाम से भी जानते हैं। यह पौधा तालाबों के किनारे पाया जाता है। इस पौधे में गोलाई में लगी करीब 25 पत्तियां होती हैं। प्रत्येक पत्ते पर करीब 200 छोटे छोटे बाल होते हैं, जिनकी चोटी पर एक चमकीला पदार्थ बहता रहता है, जो कीड़ों को अपनी ओर आकर्षित करता है। जैसे ही कीड़े इसके संपर्क में आते हैं, लंबे तीखे बाल चौकन्ना हो जाते हैं और मुड़कर कीड़ों को पकड़ना शुरू कर देते हैं और उसे अपने निचले भाग में खींचकर ले आते हैं, जिसके बाद पत्ते से एक विशेष प्रकार का रस निकलता है जो कीड़े के मांस को घोल देता है और फिर इसे पौधे चूस लेते हैं। चित्र में आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का ड्रोसेरा नामक पौधा दिखाई देता है। इसी प्रकार दूसरा मांसाहारी पौधा होता है nepenthes. nepenthes पौधे में पत्ते का ऊपरी हिस्सा सुराही के आकार का होता है और इसके मुंह पर ढक्कन रहता है। सुराही की पर्दी से एक तरल पदार्थ निकलता रहता है जो कीड़ों को अपनी ओर आकर्षित करता रहता है। जैसे ही कीड़े सुराही की नोक पर बैठते हैं तो कीड़े तुरंत फिसलकर अंदर पहुंच जाते हैं और वहां मर जाते हैं। सुराही के अंदर के बैक्टीरिया उसे सड़ा देते हैं और तब वह पौधों द्वारा सेवन कर लिया जाता है। चित्र में आप देख सकते हैं सुराही के आकार का कुछ इस प्रकार का nepenthes का पौधा पाया जाता है। तो दोस्तों, अब आप जान गए होंगे कि ऐसे कौन से पौधे हैं जो कीड़ों का सेवन करते हैं तथा जिन्हें हम मांसाहारी पौधे बोलते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.